Welcome dear students, आज हम पढ़ेंगे biuret test. सबसे पहला क्वेश्चन है what is biuret. Students, bi का मतलब टू और यूरेट होता है यूरिया से। सो biuret का मतलब है कि ये एक ऐसा कंपाउंड है जो दो यूरिया के मॉलिक्यूल्स के कंडेंस होने से बनता है और ये इसका फार्मूला होता है। That is biuret. This compound is called as biuret. इस test को biuret test क्यों कहते हैं? क्या इस test के दौरान biuret यूज़ होता है? नहीं डियर स्टूडेंट्स, आपको हैरानगी होगी ये जान के कि इस पूरे test के दौरान कहीं पे भी ये biuret इस्तेमाल नहीं होता। तो फिर इस test को biuret test कहते क्यों हैं? क्योंकि ये जो biuret है ये इस test को पॉजिटिव शो करता है। सो biuret इस test को पॉजिटिव शो करता है, इसलिए इस test को biuret test कहा जाता है। और ना सिर्फ biuret बल्कि कोई भी ऐसा कंपाउंड जिसमें ये अमाइड लिंकेजेस एक से ज़्यादा होंगे वो सारे biuret test पॉजिटिव शो करेंगे। अब biuret रिएजेंट क्या है, यानी कौन सा रिएजेंट यूज़ किया जाएगा इस test में? तो कोई अल्कली यूज़ कर लें, एक्वस एन ओ एच या K O H, hydrated copper sulphate use कर लें जिसका ब्लू कलर होता है, और पोटेशियम सोडियम टार्ट्रेट यूज़ किया जाता है। इसका मकसद सिर्फ यहाँ पे मौजूद क्यूप्रिक आयन को स्टेबलाइज करना होता है और चिलेट्स बनाना होता है। आप जानते हैं चिलेट्स रिंग्ड कॉम्प्लेक्सेस को कहा जाता है। प्रोसीजर क्या है, आप एक test ट्यूब लेंगे, उसमें आप one to two M L test solution का डालेंगे जिसको आप test करना चाह रहे हैं, फिर biuret रिएजेंट डालेंगे जो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। उसके बाद इस test ट्यूब को अच्छे तरीके से हिलाएंगे और पाँच मिनट के लिए इसको रख देंगे। पाँच मिनट के बाद इस test ट्यूब के अंदर जो रिएक्शन मिक्सर है, अगर उसका कलर ब्लू, पहले भी ब्लू था और बाद में भी ब्लू है, तो इसका मतलब है कोई कलर चेंज नहीं ऑब्जर्व किया गया इस test ट्यूब के अंदर, तो ये नेगेटिव biuret test है और इसका रिजल्ट क्या होगा, proteins are absent. लेकिन अगर आपको इस test ट्यूब के अंदर कलर चेंज नज़र आता है और ब्लू से वायलेट या पर्पल सा कलर बन जाता है, तो इसका मतलब है कि ये पॉजिटिव biuret test शो किया है इस test सोल्यूशन ने और इसमें क्या मौजूद होगी, प्रोटीन मौजूद होगी। अब हम देख लेते हैं कि इस biuret test में बेसिकली केमिकल रिएक्शन क्या होता है। जब आप प्रोटीन किसी सैंपल में होती है और आप biuret रिएजेंट डालते हैं तो उस biuret रिएजेंट का क्यूप्रिक आयन बेसिकली प्रोटीन के साथ रिएक्शन करता है। इस क्यूप्रिक आयन का ब्लू कलर होता है और प्रोटीन और इस क्यूप्रिक आयन में रिएक्शन के बाद ये आपके पास एक कॉम्प्लेक्स सा बन जाता है जो कि वायलेट कलर का होता है। तो इसका मतलब है अगर प्रोटीन होगी, ये रिएक्शन होगा तो ब्लू कलर किस में चेंज होगा, वायलेट में, तो ये पॉजिटिव biuret test होगा। और अगर प्रोटीन नहीं होगी तो फिर ज़ाहिर सी बात है ये कलर भी ब्लू से वायलेट में चेंज नहीं होगा, तो हम कहेंगे ये नेगेटिव biuret test है और इसमें प्रोटीन की एब्सेंस हो रही होती है। सिर्फ proteins ही नहीं बल्कि डियर स्टूडेंट्स कोई भी ऐसा कंपाउंड, ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसमें ये आपको ग्रुप्स नज़र आए, लेकिन एक ग्रुप ना नज़र आए, दो या दो से ज़्यादा इस तरह के ग्रुप्स में से कोई भी आपको नज़र आ जाए, दो या दो से ज़्यादा, तो वो क्या शो करेगा, पॉजिटिव biuret test शो करेगा। आप जानते हैं कि अमाइनो एसिड में इनमें से कोई भी मौजूद नहीं होता, तो इसलिए अमाइनो एसिड जो हैं वो नेगेटिव biuret test शो करते हैं। लेकिन जो डाईपेप्टाइड्स हैं उनमें आप जानते हैं ये वाला लिंकेज मौजूद होता है, इसलिए डाईपेप्टाइड्स, ट्राईपेप्टाइड्स, पॉलीपेप्टाइड्स, proteins, ये तमाम के तमाम क्या शो करते हैं, ये पॉजिटिव biuret test शो करते हैं। तो biuret test का जो मेन मकसद है that is the detection of the protein, ख़ास तौर पे यूरिन के अंदर प्रोटीन को डिटेक्ट करना और इवन के स्पेक्ट्रोस्कोपिक एनालिसिस में प्रोटीन की कंसंट्रेशन को डिटेक्ट करने में भी biuret test यूज़ होता है। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो ब्लू से पर्पल कलर चेंज होता है, इस पर्पल कलर की इंटेंसिटी भी चेक की जाती है। अगर तो ये लेस इंटेंस है तो इसका मतलब है कि डाईपेप्टाइड या प्रोटीन जो कुछ भी है उसकी कंसंट्रेशन कम है, लेकिन अगर ये ज़्यादा इंटेंस पर्पल कलर बनता है तो इसका मतलब है कि test सोल्यूशन के अंदर प्रोटीन या डाईपेप्टाइड, ट्राईपेप्टाइड जो भी है उसकी कंसंट्रेशन काफ़ी ज़्यादा है। तो ये biuret test है, अपना ख्याल रखिएगा।